फेस्टिवल का सीज़न चल रहा है और ऐसी शानदार और क्विक मिठाई आज हमने तैयार की है जिसको बनाना बहुत ही आसान है। इसमें हमने न मावा डाला है, ना ही डाला है घी और ना ही हम गैस जलाएंगे, यानी कि without fire cooking करने वाले हैं। और साथ ही इसमें ना चीनी डाली गई है ना चाशनी डाली गई है, यानी कि इस तरह का कोई भी आइटम नहीं डाला गया है। और वो जो आप ये कलर देख रहे हैं ये भी हमने कोई बाज़ार का कलर नहीं डाला है, बिल्कुल नेचुरल तरीके से घर पे ही बनाया गया ये कलर है। बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली मिठाई है। इस मिठाई को बड़े तो क्या बच्चे भी आसानी से बना सकते हैं। बनाना बहुत आसान है, बिल्कुल क्विकली बनेगी ये मिठाई, बिल्कुल सॉफ्ट बनेगी और बिल्कुल ही स्पंजी बनने वाली है। तो इस फेस्टिवल पर आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर है 250 ग्राम nariyal का बुरादा ले लिया है और इस नारियल के बुरादे के अंदर मैं डाल रही हूँ milkmaid, जो कि बाज़ार से लाया हुआ milkmaid है। और उस milkmaid को लगभग मैं 200 ग्राम के लगभग मैं डाल रही हूँ। और साथ में ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी 2 से 3 चम्मच हल्का निवाया गर्म दूध, ठीक है। और उसके बाद में इसको अच्छी तरह से अपने हाथों से इस तरह से मिक्स कर लीजिए कि सारा जो मिल्क है वो अच्छी तरह से इसके अंदर मिल जाए। और बाद में ये अच्छी तरह से जब मिल जाए तो हमें इसके 3 पार्ट कर लेने हैं, क्योंकि हम इसको 3 अलग अलग कलर में बनाने वाले हैं। तो अच्छी तरह से बना करके इसके 3 गोले बना लीजिए और गोले बनाने के बाद में 2 को अलग कर दीजिए और एक के अंदर हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर डालूंगी पिंक कलर। तो बाज़ार का पिंक कलर हम नहीं डालेंगे, बिल्कुल जो घर में या बाज़ार में जो चुकंदर मिलते हैं वही चुकंदर हम लेकर आए हैं। और इन चुकंदर का जूस मैंने निकाल लिया है। यहाँ पर मैंने 2 बड़े चुकंदर लिए हैं। चुकंदर के छोटे छोटे टुकड़े करके मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। और ये देखिए इस तरह से मैंने इसका काफ़ी सारा जूस निकाल लिया है। आराम से 5-6 चम्मच तक ये जूस निकल गया है। और इस जूस को हम इसके अंदर है वो मिक्स कर देंगे। तो मिक्स करते रहिए, धीरे धीरे करके मिक्स करते रहिए और अपने एक हाथ से इसको मिलाते रहिए। ये देखिए जिस तरह से मैं मिक्स कर रही हूँ, थोड़ा थोड़ा डालते रहिए, उसके बाद में मिक्स कर दीजिए। और ये देखिए कितना प्यारा सुनहरा यहाँ पर पिंक कलर, गुलाबी कलर है वो आ गया है। तो देखिए अपने हाथों से इस तरह से इसको मिक्स करते रहिए जब तक कि पूरी तरह से ये कलर है वो इसके अंदर ना आ जाए। तो ये देखिए पूरा मैंने गोला बना लिया है और ये पिंक कलर वाला एक हमारा बोल तैयार हो गया है। और इसके बाद में मैंने लिया है दूसरे वाला बोल, जिसके अंदर हमें करना है चॉकलेटी टेस्ट और चॉकलेटी कलर बनाना है। तो इसके लिए मैंने बाज़ार का Nutella है वो इसके अंदर डाला है। बहुत ही अच्छा आता है टेस्ट इसके, बहुत ही अच्छा बनता है। तो इसको डाल दीजिए। आप चाहो तो सीधे नारियल के बुरादे के अंदर उसका एक पार्ट लेकर के सीधे ही कंडेंस मिल्क ना डाल करके इसके अंदर सीधे ही Nutella डाल दीजिए, पर इससे Nutella ज़्यादा क्वांटिटी में लगेगा। और अभी सिर्फ मैंने कलर के हिसाब से डाला है, तो बस एक चम्मच से मेरा काम हो गया है। तो ये देखिए Nutella पूरी तरह से अच्छी तरह से मिल चुका है और तीनों गोले तीनों अलग अलग कलर के हमारे तैयार हो गए हैं। तो बस एक टीन लेकर के इन तीनों की हमें लेयर बराबर रूप में बिछा लेनी है।
तीनों जो गोले हैं वो हमारे अलग-अलग कलर के बनके तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक टीन और जिसके अंदर मैं डाल रही हूँ सबसे पहले यहाँ Nutella वाला जो पार्ट है ना वो हम इसके अंदर नीचे बिछा देंगे, क्योंकि ये मेरे पास थोड़ा क्वांटिटी में कम है इसलिए पूरे के अंदर नहीं आ पाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर बीच का पार्ट ले लिया है, बीच में बिछा लेंगे इसको। और एक कटोरी ले लेंगे जो नीचे से पूरी तरह से समतल हो बिल्कुल, तो उससे हम इसको बिल्कुल इक्वल बना देंगे। तो ये देख लीजिए मैंने इसको इक्वल बना दिया है और ये नीचे वाला पार्ट हमारा इसका तैयार हो गया है। और इसके बाद में हम लेते हैं इसका सेकंड पार्ट जो कि बिल्कुल वाइट है, जिसको हम सबसे पहले हाथों से ही फैलाएंगे, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट उसके ऊपर रखेंगे तो ये अच्छे से नहीं फैलेगा। तो पहले हाथों से इसको फैलाना है और फिर है वो उसके ऊपर उसकी एक लेयर बना देनी है। तीसरे ऊपर हम लिखेंगे जो पिंक वाला पार्ट है वो, उसको भी हम पहले अपने हाथों से इस तरह से फैलाएंगे और उसके बाद में वो पार्ट भी इसके ऊपर डाल देंगे और उसके बाद में कटोरे से इसको पूरी तरह से क्लियर कर लेंगे, बिल्कुल समतल बना लेंगे इसको। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने है वो कटोरी से लेकर के इसको बिल्कुल समतल बना लिया है और बिल्कुल ये सही लग रहा है, बिल्कुल अच्छी तरह से है और ये काटने के लिए भी अब तैयार हो गया है। तो इसके सजावट के लिए मैंने यहाँ पर एक जो वर्क आता है चांदी का बाज़ार में वो मैंने ले लिया है। आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है, अगर आप नहीं लगाना चाहते हैं तो इसको मत लगाइए। तो यहाँ पर मैंने है वो चांदी वाला ये वर्क है वो लगा दिया है और इसके बाद में हम इसको काटते हैं। तो देखो बड़ी आसानी से कट जाती है क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट बनी है। तो अच्छी तरह से इसको काट लीजिए, मनचाहा कोई भी आप शेप दे दीजिए, छोटा बड़ा जैसा भी आप शेप देना चाहते हैं। तो ये देखिए हमारी जो बर्फ़ी है वो घर में बनने वाली बर्फ़ी शानदार तैयार हो गई है। खाने में बहुत ही अच्छी लगती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है और बड़ों को भी बहुत ही पसंद आती है। और सबसे अच्छी बात यह है कि बिल्कुल नेचुरल है और किसी तरह का कोई कलर का यूज हमने नहीं किया है और क्विकली बनने वाली मिठाई है। घर में जब भी कोई मेहमान आ जाए तो आप फटाफट से 10 से 15 मिनट के अंदर भी इसको आसानी से बना सकते हैं। तो ये देखिए हमारी जो मिठाई है वो पूरी तरह से रेडी हो चुकी है। तो I hope कि आपको ये मिठाई पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक यूनिक सी रेसिपी के साथ मिलेंगे। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.